दोस्तों, आज हम explain करने वाले हैं हाल ही में आई वेब सीरीज़ लेबल। जो कि एक कमाल की वेब सीरीज़ है, इसलिए हम आपके लिए इसका explanation ले आए हैं। दोस्तों, इसी बात पर वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। अब चलिए कहानी शुरू करते हैं। तो एपिसोड वन की शुरुआत में कई सारे बच्चे फुटबॉल खेल रहे होते हैं। तभी एक प्रभा नाम का लड़का पेनल्टी के दौरान फुटबॉल पर किक मारने वाला होता है। उसी समय गोलकीपर भागता हुआ एक आदमी के पास जाता है और ज़मीन से चाकू निकालकर उस आदमी के सामने खड़ा हो जाता है। इसके बाद उन बच्चों में से कुछ बच्चे निकलकर सामने आते हैं और उस आदमी को घेर कर ये बच्चे उस आदमी को जान से मार देते हैं। उसी समय वहाँ पुलिस वाले आ जाते हैं, जिसे देखकर वो गोलकीपर तो वहाँ से भाग जाता है और प्रभा जो ये सब कुछ खड़ा खड़ा देख रहा था, उसे भी उन मर्डर करने वाले बच्चों के साथ पकड़कर पुलिस वाले अपने साथ ले जाते हैं और प्रभा बस चिल्लाता ही रह जाता है कि मैंने एक खून नहीं किया, पर कोई भी उसकी नहीं सुनता। इसके बाद इन बच्चों को वहाँ के एसीपी के पास ले जाते हैं और वहाँ भी प्रभा कहता है कि सर, मैं तो सिर्फ़ खेल रहा था। लेकिन इन लोगों के साथ मुझे भी पकड़ लिया गया। तब एसीपी पूछता है कि कौन सी बस्ती से हो तुम? तो प्रभा कहता है कि वाली नगर और ये जानकर एसीपी मुस्कुराने लगता है। असल में वाली नगर का नाम उस पूरे स्टेट में सबसे ज़्यादा बदनाम था, क्योंकि वहाँ के बच्चे अक्सर मर्डर, चोरी और नशे के इल्ज़ाम में पकड़े जाते थे। इसलिए पुलिस ने प्रभा को भी नहीं छोड़ा, क्योंकि वो वाली नगर से था। और फिर बच्चों को जुवेनाइल सेंटर भेज दिया जाता है। अब सब बच्चे तो वहाँ भी खुश थे, पर झूठे इल्ज़ाम में आया प्रभा सब लोगों से अलग अलग रहता था और उसे वहाँ का इंचार्ज नोटिस भी करता था कि ये सबसे अलग क्यों रहता है। फिर एक दिन इंचार्ज प्रभा को बुलाकर पूछता है कि क्या दिक्कत है? तो प्रभा फिर से कहता है कि सर मैंने कुछ नहीं किया, लेकिन वो पुलिस वाला कहता है कि हाँ मुझे पता है, लेकिन अभी हम कुछ कर नहीं सकते। तब प्रभा कहता है कि सर मुझे पढ़ने के लिए टेंथ की किताबें चाहिए होंगी और इंचार्ज उसे वहाँ की लाइब्रेरी में जाने देता है, जहाँ जाकर प्रभा मन लगाकर पढ़ने लगता है। इसके कुछ दिनों बाद प्रभा को पता चलता है कि असली मर्डर तो पकड़ा गया है और प्रभा के माँ बाप भी उसे बेल दिलाने आए थे, इसलिए प्रभा को पुलिस वाले जाने देते हैं। अब हमें स्कूल का सीन दिखाते हैं जहाँ टीचर बच्चों से पूछती है कि इस बार रिज़ल्ट में टॉप किसने किया। तब प्रभा वहाँ पर खड़ा होता है और उसे देखकर टीचर हैरान हो जाती है। तब टीचर प्रभा से पूछती है कि बताओ तुम बड़े होकर क्या बनना चाहते हो? तो प्रभा कहता है कि मैम, मुझे हर कोई एक आरोपी की नज़र से देखता है, भले ही मैंने कुछ किया हो या ना किया हो, बस मेरा कसूर इतना है कि मैं वाली नगर से आता हूँ, इसलिए मैं अब ऐसा इंसान बनूँगा जो इस नज़रिए को बदल सके। इस पर टीचर कहती है कि मैं जानती हूँ, जो तुम चाहोगे वो बन जाओगे। इसके बाद सीन चेंज होता है और हम एक बच्ची को देखते हैं जो एक Lawyer के पास आती है और कहती है कि प्रभा भैया, मेरे पापा को पुलिस ने अरेस्ट किया है। ज्ञानी अब प्रभा बड़ा होकर एक Lawyer बन चुका है। फिर कोर्ट में एक आदमी के ऊपर चोरी का केस चल रहा होता है, जहां दूसरी साइड का वकील कहता है कि इस आदमी ने आईजी सर के घर में चोरी की है, क्योंकि उस दिन आईजी सर और उनकी वाइफ शहर से बाहर जा रखे थे। तब इसने खिड़की से घुसकर तीन लाख रुपए और कुछ गहने चुराए हैं। पर उसी समय आईजी सर जैसे ही घर आ रहे थे, तब उनकी बीवी ने इस आदमी की शक्ल देख ली और ये सब प्रभा बैठा सुन रहा था। फिर वो वकील कहता है कि सर, इसकी उंगलियों के निशान और घर में मिली उंगलियों के निशान भी सेम है, इसलिए हमें इसकी रिमांड दीजिए, हम सच उगलवा लेंगे। अब जब प्रभा की बारी आती है तो वो सीधा कहता है कि सर, मेरे क्लाइंट ने ही चोरी की है। ये सुनते ही सब लोग चौंक जाते हैं कि ये कैसा वकील है जो अपने क्लाइंट को ही फंसा रहा है। फिर प्रभा कहता है कि सर, आप इन्हें जाने दीजिए, ये आदमी उनका चुराया हुआ सारा सोना और पैसा लौटाने को तैयार है। ये सुनकर जज कहते हैं तो तुमने पहले क्यों नहीं लौटाया? तो प्रभा कहता है कि सर, इन्होंने सोचा तो यही था, पर बाद में पता चला कि चुराए हुए सारे गहने नकली हैं। ये सुनते ही आईजी की बीवी खड़ी हो जाती है और चिल्लाने लगती है कि सारी ज्वेलरी गोल्ड की थी। तब प्रभा जज को एक सर्टिफिकेट देता है कि ये जौहरी ने दिया है कि सारी ज्वेलरी नकली थी और प्रभा कहता है कि हमने पुलिस को सच्चाई इसलिए नहीं बताई क्योंकि पुलिस फिर मेरे क्लाइंट को परेशान करती, इसलिए हम ये मामला कोर्ट में निपटा रहे हैं। पर ये सुनने के बाद आईजी की बीवी हल्ला करने लगती है तो जज उन्हें कटघरे में आकर बयान देने के लिए कहते हैं और आईजी की बीवी कटघरे में आ भी जाती है, जिसे पहले उनका वकील रोक रहा था। अब प्रभा आईजी की बीवी से पूछता है कि हम सच तो बता रहे हैं तो आपको क्या प्रॉब्लम है? तो आईजी की बीवी कहती है कि ये झूठ बोल रहा है, इसने असली गहने चुरा कर नकली गहने दिखाए हैं। तब प्रभा कहता है कि आपके घर दोपहर दो बजे चोरी हुई थी और जब ये जोहरी के पास गए तो साढ़े तीन बज रहे थे। अब इतने कम समय में सेम वैसी नकली ज्वेलरी कहाँ से आ जाएगी? यह सुनकर आईजी की बीवी घबराने लगती है और कहती है कि मैं कुछ नहीं जानती, मुझे असली गहने चाहिए। फिर प्रभा आईजी की बीवी को अपनी बातों में फंसाने लगता है कि ये किसी भी तरह से सच बोल दे और वो अपने क्लाइंट से पूछने लगता है कि चोरी करने के बाद क्या हुआ था बताओ। और वो आदमी बताता है कि दीवार टाप कर मैं जाने लगा तो मैं इन मैडम से टकराया, जिस पर वो औरत कहती है कि नहीं, तुम मुझसे कब टकराए थे? उसी समय आईजी का वकील कहता है कि मैडम को थोड़ा तैयार होने दीजिए ना। और जज कहते हैं, सच बोलने के लिए कैसी तैयारी? फिर जज पूछते हैं कि आप सच बताइए कि आपने इस आदमी को देखा था या नहीं, क्योंकि अब आप अपने बयान से बार बार बदल रही हैं। तब वो औरत कंफ्यूज हो जाती है और पकड़ी न जाए, इसलिए कहती है कि ये आदमी वो नहीं था, वो तो छोटा सा और गोरा आदमी था। अब जब सच सामने आता है तो प्रभा कहता है कि सर ये पूरा केस ही फेक है। असल में हुआ ये था कि आईजी सर के घर में चोरी हुई और चोर जब पकड़ा नहीं गया तो आईजी सर को अपनी इज़्ज़त बचानी थी, इसलिए जब मेरा क्लाइंट वहाँ से गुजर रहा था तो इन्हें ही इस इल्ज़ाम में फंसा दिया गया और बाद में जाकर ये फिंगरप्रिंट वगैरह घर में लगाए गए सबूत के नाम पर। बाद में आईजी सर ने अपनी बीवी को भी इस आदमी को पहचानने के लिए कहा था, इसलिए सारा खेल खेला गया। अब ये सब सुनने के बाद जज साहब उस आदमी को छोड़ देते हैं। तब प्रभा कहता है कि सर मेरे क्लाइंट पर ऐसा झूठा इल्ज़ाम लगाने के लिए उन्हें तीन लाख रुपए तो मिलने ही चाहिए और जज भी इस बात का ऑर्डर दे देते हैं। अब केस जीतने के बाद प्रभा अपने सीनियर से जाकर मिलता है, जो उसकी खूब तारीफ़ करते हैं कि तुम धीरे धीरे काफ़ी पक्के वकील बन चुके हो। उसी समय उनके सामने से एक बहुत बड़ा वकील गुजरता है, जिसे सब लोग बड़ी इज़्ज़त से ही देखने लगते हैं और प्रभा का सर कहता है कि ये तुम्हें ही इतने गौर से देख रहा था, लेकिन प्रभा कहता है कि सर मुझे अब इस बारे में कोई बात नहीं करनी है। इसके बाद सीन चेंज होता है और हम एक आदमी को देखते हैं जो चार लड़कों को प्लान समझा रहा होता है कि आज रात ही हमें उस आदमी को टपकाना है और हमें पता चलता है कि उन चार लड़कों में से दो लड़के वाली नगर के हैं। फिर वो आदमी उन्हें प्लान बताकर पैसे के साथ थोड़ा नशीला पाउडर भी दे देता है, जिसे देखकर वो लोग मान जाते हैं और रात को मिलेंगे कहकर चले जाते हैं। इधर हम एक इवेंट को देखते हैं जहाँ पर कॉम्पिटिशन की तैयारी चल रही थी और उसे प्रभा अपने साथियों के साथ मिलकर ऑर्गेनाइज करवा रहा था। तभी उसे एक बच्चा आकर बताता है कि भैया अपने लोग लड़ रहे हैं और प्रभा उन्हें बचाने के लिए निकल जाता है। इस साइड हम तीन लड़कों को देखते हैं जो एक आदमी को मारने के लिए उसके पीछे भाग रहे थे और वो आदमी किसी तरह से अपनी जान बचा रहा था। थोड़ी देर में वो तीनों उस आदमी को पकड़ लेते हैं और जैसे ही वो उसे मारने वाले होते हैं, तभी वहाँ पर प्रभा पहुँच जाता है। और हम देखते हैं कि ये तो शूटिंग चल रही थी, जिसको पैसा टीवी नाम के चैनल के लिए एक लड़की लड़के के साथ मिलकर शूट कर रही थी। तब प्रभा पूछता है कि क्या है ये सब? और वो आदमी बताता है कि हम लोग इस इलाके पर अपने स्पेशल शो में यहाँ की कहानी दिखा रहे हैं, जो पिछले हफ़्ते एक मर्डर हुआ था, उसी का लाइव वर्जन। पर प्रभा अपने ही लोगों पर भड़कने लगता है कि हम अपनी बस्ती की इमेज बदलने में लगे हुए हैं और तुम तीनों इन लोगों की बातों में आकर टीवी पर ये सब दिखाओगे। तब वो आदमी कहता है कि सर, हम इस हफ़्ते अपने इस इलाके के बारे में डॉक्यूमेंट्री दिखाने वाले थे, आप भी देखिए। फिर हमें एक डॉक्यूमेंट्री दिखाते हैं जिसका टाइटल होता है लेबल। यहाँ पता चलता है कि नॉर्थ मद्रास में ये लेबल शब्द एक अलग ही मायने रखता है, क्योंकि इस एरिया में दो लेबल ही चलते हैं, सेंगटुल लेबल और एक अय्या लेबल, जिसमें सेंगटुल label drugs, real estate, murder जैसे बिज़नेस संभालता है। उसमें भी इसके दो बड़े हाथ हैं, रथलम और आदि। वही दूसरा लेबल है अय्या लेबल, जिसे कोई नहीं जानता, पर हर क्रिमिनल केस में उसी का नाम जुड़ा होता है और कहा जाता है कि वो एक वकील है। उसके सारे काम उसका खास आदमी बंक सुरेश संभालता है और उसकी पूरी गैंग वाली नगर से तैयार होती है, क्योंकि लेबल यहाँ के लड़कों के लिए एक बहुत बड़ी उपाधि है, जिसको पाकर ये लोग पूरे शहर पर राज करते हैं और वो बिंदास कहीं भी खा पी सकते हैं और पैसे मांगने पर लेबल का नाम ही काफ़ी है। इसलिए वाली नगर का हर लड़का इसी लेबल को पाना चाहता है। ये देखने के बाद प्रभा अब उन लोगों पर ही भड़क जाता है कि नॉर्थ मद्रास में चोरी और मर्डर के अलावा तुम्हें और कुछ नहीं मिला दिखाने को। तब वो लड़की कहती है कि आप मुझे मेरा काम ना सिखाओ, मुझे पता है मुझे क्या दिखाना है और क्या नहीं, क्योंकि मैं इसकी प्रोड्यूसर हूँ। ये देखकर प्रभा उसे कहता है कि ये मीडिया लाइन ना औरतों के लिए सेफ़ नहीं है। यहाँ पर लड़कियों को बड़ी पोजीशन पाने के लिए मर्दों के साथ कॉम्प्रोमाइज करने पड़ते हैं, क्योंकि मुझे भी किसी ने इसके बारे में कुछ ऐसा ही बताया था। तभी सुनने के बाद वो लड़की प्रभा पर ही भड़क जाती है कि किसी एक की गलती के कारण तुम सब लड़कियों को गलत कैसे कह सकते हो, और वो प्रभा को सुनाने लगती है। ये सुनकर प्रभा कहता है कि हम भी तो यही कर रहे हैं, अपनी पहचान को बदलने की कोशिश, क्योंकि अब तक पुरानी गलतियों के कारण मेरी बस्ती का नाम पहले से ही खराब है और तुम उसी पर शो बना रहे हो। कभी हमारे नॉर्थ मद्रास के बारे में अच्छी साइड भी तो दिखाओ, या सिर्फ़ बुरी ही दिखाते रहोगे। ये सुनकर वो लड़की शांत हो जाती है। फिर हमें रात को कंपटीशन का सीन दिखाते हैं, जहाँ कई सारे बच्चे पार्टिसिपेट करने आए थे और यहाँ वो रिपोर्टर भी प्रभा के साथ आ जाती है और यहाँ प्रभा उसे बताता है कि यहाँ बच्चे अब भटके नहीं, इसलिए मैंने इसका आयोजन किया है बच्चों को नई दिशा दिखाने के लिए। इसके बाद प्रभा अपने काम में लग जाता है और वो रिपोर्टर उस इवेंट पर शो शूट करने लगती है। फिर इसके बाद लाइन से कई सारे कॉम्पिटिशन होते हैं, जिसमें रेस से लेकर कबड्डी तक शामिल था। अब जब एक रेस का समय आता है तो प्रभा उस रेस में दो लड़कों के नाम इंक्लूड करवाता है, जो कि भागने में काफ़ी अच्छे थे। और हम देखते हैं कि ये तो वही लड़के हैं जो दोपहर में किसी को मारने का प्लान बना रहे थे और वो रात को उसी काम को निपटाने जा रहे थे। पर अब माइक में अनाउंस होने के बाद वो लोग रेस में आ जाते हैं और फिर रेस शुरू होती है और ये लोग आसानी से जीत भी जाते हैं। इसके बाद सब लोग मिलकर प्रभा की तारीफ़ करते हैं और ये सब वो रिपोर्टर वहाँ खड़ी देख रही थी। फिर प्रभा के पास उसका दोस्त आता है जो पूछता है कि तूने जज बनने के लिए अप्लाई किया या नहीं। तब उसका दोस्त उसे जज के लिए अप्लाई करवा देता है। इधर हम उस आदमी को देखते हैं जो लड़कों का इंतज़ार ही कर रहा था, पर वो लड़के तो यहाँ कंपटीशन में बिज़ी थे। तब वो आदमी कहता है कि कोई बात नहीं, हम तीनों ही मिलकर अपने शिकार को मार देंगे। अब जैसे इन लोगों का टारगेट वहाँ से गुजर रहा होता है, ये तीनों उस पर हमला कर देते हैं, पर वो आदमी जैसे तैसे इन तीनों को ईंट मार कर वहाँ से भाग जाता है। इसके बाद एक पुलिस वाला आकर एक आदमी को फ़ोन देकर जाता है और ये आदमी बंक सुरेश है, जो अपने किसी भैया से बात करके बताता है कि वो शिकार हमारे हाथ से निकल गया, यानी जो आदमी अभी बच के निकला था उसे यही लोग मरवाना चाहते थे। उसी समय हम उस आदमी को देखते हैं जो सड़क किनारे जान बचाकर जा रहा था। तभी एक बाइक वाला आता है और उसका गला काट कर चला जाता है। फिर फ़ोन वाला आदमी उससे कहता है कि तुम पता लगाओ सुरेश, गलती कहाँ पर हुई, और यहीं पर पहला एपिसोड खत्म होता है। दोस्तों, आपको वेब सीरीज़ का पहला एपिसोड कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताना, और अगर आपको इसके आगे के एपिसोड चाहिए तो कमेंट में पार्ट टू ज़रूर लिखिएगा, हम जल्द ही ले आएँगे। बाकी अगर आपको हाल ही में आई आर्या वेब सीरीज़ या स्कंदा मूवी देखनी है तो आप ये वीडियो देख लीजिए।